Hello friends, Plants and Pets Lover में आप सबका स्वागत है। फ्रेंड्स, अगर आपने bougainvillea का प्लांट लगाया हुआ है और फ्लावरिंग नहीं हो रही है तो किन किन बातों का हमें ध्यान रखना होता है। bougainvillea का प्लांट एक बहुत ही हार्डी प्लांट है। आप इसको पॉट में भी लगा सकते हैं। अगर ये ज़मीन में लगा है फिर तो ये बहुत ही बड़ा झाड़ीनुमा प्लांट बन जाता है, लेकिन जब हम इसको पॉट में लगाते हैं तो हमें इसे प्रूनिंग कर करके छोटा ही बना कर रखना पड़ता है। और ये बहुत ही अच्छी फ्लावरिंग करता है। ये दिसंबर जनवरी में थोड़ा सा डोरमेंसी में जाएगा, लेकिन ये नवंबर, फरवरी से लेकर नवंबर तक फ्लावरिंग करता रहता है। तो फ्लावरिंग करने के लिए क्या करना है, क्या फर्टिलाइज़र देना चाहिए, किन बातों का ध्यान रखना है, उसी बारे में आज बात कर रही हूँ। ये देखिए फ्रेंड्स, मेरे पास दो प्लांट हैं और दोनों पे ही अच्छे से फ्लावरिंग हो रही है। इसका फ्रेंड्स, अगर आपको अपने प्लांट से फ्लावरिंग लेनी है, मेन तो इसका यही है कि आपको इसको पूरे दिन की धूप में रखिए। जितना ज़्यादा ये धूप में रहेगा उतना ही ये फ्लावरिंग करेगा। आपने देखा होगा रोड साइड में भी ये लगे होते हैं, बहुत बड़े-बड़े प्लांट हो जाते हैं। वहाँ इनको कुछ भी फर्टिलाइज़र वगैरह नहीं मिलता है, लेकिन ये धूप में ही बहुत अच्छे से ग्रोथ करते रहते हैं। लेकिन जब हम पॉट में लगाते हैं तो थोड़ा इसको लिमिट में ही फ्रेंड्स खाद पानी मिट्टी मिली होती है, तो उसमें हमें अच्छे से इसकी केयर करनी होती है। अगर आप गार्डनिंग, न्यू न्यू गार्डनिंग करना चाहते हैं फ्रेंड्स और बिगनर्स हैं, आपको और कोई पौधा नहीं सूझ रहा है कि क्या लेना है जिसकी ज़्यादा केयर ना करे, तो दो तीन पौधे हैं जो आप लगाइए। मेरे कहने से जेड प्लांट लगा सकते हैं, bougainvillea लगा सकते हैं, मनी प्लांट लगा सकते हैं। और फ्रेंड्स बहुत सारे हार्डी प्लांट्स हैं जिनको आप लगाएंगे और ऐसे छोड़ देंगे लगाकर, थोड़ी सी केयर करनी है बस, और ये प्लांट आपके घर में ग्रोथ करते रहेंगे। तो ये ज़रूर लगाइए प्लांट। और इसको सॉइल आप पॉट में जब सॉइल लगा देते हैं तो इसमें फ्रेंड्स अच्छे से एक बार अच्छी सॉइल बना दीजिए बस, फिर इसमें कुछ भी फर्टिलाइज़र आपको देने की ज़रूरत नहीं है। एक बार इसमें गोबर की खाद या फिर वर्मी कंपोस्ट, नीम खली और गार्डन सॉइल, बाकी और इसमें कुछ ज़्यादा भी मिलाने की ज़रूरत नहीं है और ये हमारी मिट्टी तैयार हो जाती है। और इसको फ्रेंड्स आप छोटे से पॉट में भी शुरुआत में लगा सकते हैं। ये छोटे पॉट में भी बहुत अच्छे से ग्रोथ करता रहता है। इसको ज़्यादा बार-बार रिपोर्ट नहीं करना चाहिए। दो साल में आप एक, एक बार इसको रिपोर्ट कर सकते हैं। मैंने इसको अभी तक रिपोर्टिंग नहीं की है, एक डेढ़ साल पुराना मेरा प्लांट है और अभी ग्रोथ भी बहुत अच्छी हो रही है। मैंने इसको बहुत बार प्रूनिंग की है, प्रूनिंग के बाद ये बहुत ही अच्छा सा बुशी सा बन गया है प्लांट। जब हम इसको प्रूनिंग करते हैं, न्यू शूट्स, न्यू ब्रांचेज आती हैं, उन्हीं पे ही ये फ्लावरिंग आती है फ्रेंड्स। और जब फ्लावरिंग आती है तो बहुत ही अच्छा लगता है, पूरा प्लांट फूलों से भरा हुआ। और अगर आप इसकी कटिंग लगाना चाहते हैं तो अगस्त से लेकर सितंबर तक इसकी कटिंग लगा सकते हैं। बहुत इजी टू ग्रो है, बहुत जल्दी इसकी कटिंग ग्रो हो जाती है। तो एक पेन, पेंसिल के साइज़ की कटिंग लेकर के आप इसकी फ्रेंड्स कटिंग लगा सकते हैं। ये है मेरा दूसरा येलो कलर के जिस पे फ्लावरिंग आती है। अभी शुरू हुई है फ्लावरिंग इस पर और मैं इसमें आज fertilizer दोबारा दूंगी फ्रेंड्स। इसको एक महीने में आप एक बार भी fertilizer देंगे तो ये अच्छे से ग्रोथ करता रहेगा। आप इसमें वर्मी कंपोस्ट या गोबर की खाद मिट्टी में डाल सकते हैं एक दो महीने बाद। बाकी लिक्विड में अगर आप देना चाहें तो दे सकते हैं। अभी मैं जो आज दे रही हूँ फ्लावरिंग के लिए पोटेशियम इसको चाहिए। पोटेशियम रिच fertilizer देंगे तो हमारा प्लांट फ्लावरिंग करते रहेगा। और अगर आप इस, इसको नाइट्रोजन की ज़्यादा ज़रूरत नहीं है, अगर नाइट्रोजन रिच fertilizer देंगे तो फिर पत्तियां ही पत्तियां होंगी और ग्रीन ग्रीन पत्तियां होंगी, तो हमें इससे पत्तियां नहीं ज़्यादा हमें फूल लेना है, तो इसलिए पोटेशियम रिच fertilizer इसको दीजिए जिसमें पोटेशियम अच्छी मात्रा में है। आप केमिकल पोटाश भी दे सकते हैं, ऑर्गेनिक भी दे सकते हैं। ये देखिए मैंने इसको भी प्रून किया था एक बार, अभी थोड़ी नीचे से लंबी लंबी ब्रांचेस हो चुकी हैं। तो इसको अगर आप प्रूनिंग करनी है तो इसको फरवरी में प्रूनिंग कीजिए। उस टाइम अच्छे इसको आप हार्ड प्रूनिंग भी कर सकते हैं और सॉफ्ट प्रूनिंग भी कर सकते हैं। तो मैं फरवरी में ही इसकी प्रूनिंग करूँगी। अब fertilizer की बात करेंगे, ये है बेस्ट fertilizer मैं दे रही हूँ अभी, क्योंकि इस पर फ्लावरिंग भी शुरू हुई है तो और अच्छे से फ्लावरिंग हो तो उसी के लिए मैं इसमें आज fertilizer देने वाली हूँ जैम। यह है friends seaweed fertilizer, seaweed granules हैं। आप एक एक डेढ़ डेढ़ चम्मच अपने प्लांट्स में इसको डाल सकते हैं। ये एकदम से ऑर्गेनिक fertilizer है, केमिकल नहीं है, तो ऑर्गेनिक fertilizer थोड़ा हमारा ज़्यादा भी हो जाए तो कोई नुकसान नहीं होता है। ये हमारे प्लांट को स्ट्रेस से भी निकालता है, ग्रोथ भी करता है, बीमारियों से भी बचाता है। अगर आपके पास और कोई भी fertilizer नहीं है तो सीवीड बहुत ही बेस्ट fertilizer है, आप ज़रूर इसको अपने प्लांट्स में दीजिए। पंद्रह दिन में एक बार एक एक चम्मच भी आप किसी भी प्लांट में इसको डाल सकते हैं। ये लिक्विड और ग्रेनुअल्स में मिलता है, आप कोई भी यूज़ कर सकते हैं। तो मैंने इसमें एक एक चम्मच डाल दिया है। इसके बाद दूसरा fertilizer ऑर्गेनिक ही, जो आपके घर में ही फ्री के ही चीज़ें होती हैं फ्रेंड्स, उनसे ही आप बहुत सारे fertilizer बना सकते हैं। यह है केले के छिलके जो मैंने अच्छे से सुखा कर रखे हुए हैं, बिल्कुल ये सूख चुके हैं। चाहे तो आप इन्हें ग्राइंड करके डब्बे में भर के रख सकते हैं, नहीं तो ऐसे ही फ्रेंड्स टुकड़ों में तोड़ करके छोटे छोटे टुकड़े साइड में मिट्टी खोद करके आप दबा सकते हैं। ये धीरे धीरे से हमारे प्लांट को इसके सारे न्यूट्रिएंट केले के छिलके में बहुत अच्छी मात्रा में friends potassium, phosphorus, calcium, magnesium, iron बहुत अच्छी मात्रा में होते हैं और ये हमारे प्लांट की ग्रोथ तो करेंगे ही, ग्रोथ के साथ साथ हमारे प्लांट पे फ्लावरिंग भी इनसे ज़बरदस्त होगी। दूसरा हमारे घर में ही मिलने वाले होते हैं फ्रेंड्स प्याज के छिलके। आप प्याज के छिलके शायद फेंक देते होंगे, लेकिन ऐसे इकट्ठे करके इनको थोड़ा सा ग्राइंड कर सकते हैं। मैंने ज़्यादा ग्राइंड नहीं किया है, तो ऐसे इसकी भी एक एक चम्मच आप इसमें डाल सकते हैं। लिक्विड बना कर के भी दोनों का आप fertilizer अपने प्लांट में यूज़ कर सकते हैं। तो मैं आज सूखी ही इसमें fertilizer दे रही हूँ, सूखे छिलके ही, तो ये भी बहुत बेस्ट है हमारे प्लांट के लिए। धीरे धीरे ये स्लो रिलीज़ होते रहेंगे और हमारे प्लांट को Fertilizer धीरे धीरे मिलता रहेगा, हमारा प्लांट अच्छे से ग्रोथ करता रहेगा। कभी भी फ्रेश केले के छिलके आप इसमें नहीं दबाइए क्योंकि चींटियाँ फंगस कीड़े हो सकते हैं। तो इसलिए कोशिश कीजिए कि केले के छिलकों को धूप में अच्छे से ड्राई कीजिए, उसके बाद ही अपने प्लांट में छिलके डालिए फ्रेंड्स, अगर आपको छिलके ही डालने हैं तो, नहीं तो आप लिक्विड बनाकर भी Fertilizer दे सकते हैं। कोई भी Fertilizer दें तो उसके बाद पानी देना ज़रूरी होता है, तो मैं थोड़ा सा इसमें पानी भी दूंगी। वैसे थोड़ी सी मिट्टी इसकी मॉइस्ट थी तो इसलिए ज़्यादा पानी नहीं दूंगी। जब हमारा प्लांट फ्लावरिंग कर रहा होता है तो इस टाइम इसको पानी की ज़रूरत होती है, नहीं तो जो फूल हो आ रहे होते हैं वो सूख करके जल्दी गिर सकते हैं। इसलिए जब फ्लावरिंग कर रहा हो आपका प्लांट तो मिट्टी थोड़ी सी मॉइस्ट रखिए, वरना तो इसको आप काफ़ी काफ़ी दिन भी पानी नहीं देंगे तो ये बहुत अच्छे से ग्रोथ करता रहेगा। और अभी देखिए इस पर भी न्यू न्यू शूट्स हैं, जो न्यू न्यू आ रही हैं फ्रेंड्स वो फूल ही आ रहे हैं। तो अगर और ज़्यादा फूल लेने हैं आपको अपने प्लांट से तो ये जो ग्रीन पत्तियां हैं इनको आप रिमूव कर सकते हैं, तोड़ सकते हैं पत्तियां सारी। तो हमारा प्लांट फिर फूलों पर ही फ्रेंड्स अपनी एनर्जी लगाएगा, फूल ज़्यादा आएंगे उससे। तो ये दूसरे प्लांट में मैं और दूसरा Fertilizer दूंगी। तो ये देखिए मैं इसमें लिक्विड में दूंगी। ये मेरे पास फ्रेंड्स इफ़को का ही होता है जो भी है, ये थोड़ा सा मेरे को अच्छा लगता है कि इफ़को के Fertilizer मेरी नर्सरी पे यही मिलते हैं जहाँ से मैं लाती हूँ प्लांट्स और फर्टिलाइज़र्स। तो ये भी अच्छा है, आप ये बायोविटा का भी ले सकते हैं, वो भी बहुत ही बेस्ट है। कोई भी ले सकते हैं फ्रेंड्स, ऑनलाइन परचेज़ कर सकते हैं, नहीं तो फिर आप अपने जो नर्सरी पे जो भी मिलता है आप वहाँ से भी ले सकते हैं। और ये एक लीटर में तीन एम एल मिलाना होता है, तो ये मैं तीन एम एल के आसपास इसमें मिलाऊंगी पानी में और फिर अपने प्लांट्स में दे देंगे। इसका थोड़ा सा लाइट कलर होता है, लेकिन जो मैंने पहले बायोविटा का यूज़ किया था वो बहुत ही डार्क होता है। तीन एम एल मिलाने से ही एकदम ब्लैक कलर हो जाता है, लेकिन कोई बात नहीं, कलर से फ्रेंड्स कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। लेकिन इसमें बहुत अच्छे से न्यूट्रिएंट होते हैं। ये हमारे प्लांट को शॉक में जाने से बचाता है, हमारे प्लांट को स्ट्रेस में नहीं जाने देता। और अभी तो winter आ रही है तो फ्रेंड्स थोड़ा अपने प्लांट्स को तैयार कीजिए, क्योंकि winter में ये प्लांट्स डोरमेंसी में जाने वाले हैं। तो अपने प्लांट को अभी से ही तैयार कर लीजिए कि ये स्ट्रेस में ना जाएं। तो बस इतना ही इसका ध्यान रखना है फ्रेंड्स। और वो मैंने बता ही दिया फ्रेंड्स, इसकी कटिंग आप अगस्त से लेकर के, जुलाई अगस्त से लेकर के इसकी कटिंग लगा सकते हैं आप। उस टाइम बहुत जल्दी ग्रोथ होती है बारिश के टाइम पे, नहीं तो फिर आप फरवरी में इसकी कटिंग लगाइए, तब भी इसकी कटिंग्स ग्रो हो जाती हैं। बाकी बस इसको और कोई ध्यान नहीं रखना है, बहुत ही हार्डी प्लांट है। एक बार लाएंगे आप नर्सरी से और बस लगा कर छोड़ दीजिए, आपका प्लांट अच्छे से ग्रोथ करता रहेगा। तो फ्रेंड्स यही Fertilizer देने हैं, इसमें आप केमिकल पोटाश भी दे सकते हैं, वो भी बेस्ट है इसके लिए। ये देखिए फ्रेंड्स दस दिन के बाद ही ये देखिए कितनी ज़्यादा फ्लावरिंग इस पर हो चुकी है और सारी ब्रांचेस पे फूल बहुत अच्छे से खिल चुके हैं। तो फ्रेंड्स यही थी आज की वीडियो। अगर अच्छी लगी है मेरे bougainvillea की प्लांट तो फ्रेंड्स लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। Thank you friends.